आज मैं बनाने वाली हूँ प्रोटीन से भरपूर चना दाल पुलाव। मेरी आज की रेसिपी बहुत ही हेल्दी है, तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। इसे आप लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो चना दाल पुलाव बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक प्रेशर कुकर में दो बड़े चम्मच जितना घी गरम कर लिया है। अब इसमें जाएगा एक चम्मच जितना Cumin seeds. उसके साथ ही मैंने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए हैं। खड़े मसालों में मैंने लिया है Star, तीन चार Black PapperCorn, तीन चार cloves और एक Cinnamon का टुकड़ा। अब सभी चीज़ों को थोड़ी देर सोते कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैंने ऐड किया है भिगोई हुई चने की दाल। चने की दाल को आपको एक घंटे पहले सोक कर देना है, तभी वो अच्छी तरह से फूल के सेट होती है। तो मैंने एक घंटे पहले चने की दाल को सोक कर लिया था। अब चने की दाल को हमें दो मिनट तक घी के अंदर भूनना है ताकि वो अच्छे से पक जाए। तो अब दो मिनट के लिए मैंने चने की दाल को भून लिया है। अब हम बाकी मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने एक चम्मच जितना ग्रेट किया हुआ जिंजर और तीन चार Green Chilli ऐड कर दी है। उसके साथ ही मैंने यहाँ पे ऐड किया है सेहत अनुसार नमक, थोड़ी सी Turmeric, थोड़ा सा Red Chilli Powder, थोड़ा सा Coriander पाउडर और एकदम ज़रा सा गरम मसाला। ये ऑप्शनल है, इसे आप स्किप करना चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर पका लेते हैं। अब लास्ट में सोक किया हुआ राइस ऐड करेंगे। राइस को मैंने आधे घंटे के लिए सोक किया था। जब भी आप पुलाव या राइस बनाते हो तो मैं हमेशा रेकमेंड करती हूँ कि आप बासमती राइस का इस्तेमाल करें। तो मैंने यहाँ पे बासमती राइस को आधे घंटे के लिए सोक कर दिया था। उसके साथ ही मैंने यहाँ पे ऐड किया है दो कप जितना पानी। चने के दाल का पुलाव बनाने के लिए आपको अगर चने की दाल आधा कप लेते हैं तो आपको राइस एक कप लेना है, यानी कि राइस आपको डबल लेना है। अगर आप चने की दाल एक कप लेते हो तो राइस आपको दो कप लेना है। अब सभी चीज़ों को मिक्स करके ऊपर से आप सिलेंट्रो ऐड कर दीजिए। सिलेंट्रो ऐड करने के बाद फिर से सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके हाई फ्लेम पे चार सीटी आने तक हमें राइस को पकाना है। तो अब चार सीटी के बाद इसका प्रेशर रिलीज़ होने के बाद हम कुकर ओपन करके देखते हैं। तो आप देख लीजिए एकदम खिला खिला बहुत ही बढ़िया हमारा चने दाल का राइस बन के तैयार हो चुका है। बहुत ही बढ़िया खिला खिला हमारा राइस बन के तैयार हुआ है। अब बारी है इसे सर्व करने की।
सिलेंट्रो हमने पहले ही ऐड कर दिया था, तो मैं यहाँ पे थोड़े से अनारदाने से इसे गार्निश कर रही हूँ। आप चाहे तो सिलेंट्रो से भी गार्निश कर सकते हैं। तो फाइनली बहुत ही बढ़िया हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर हमारा चने दाल का पुलाव यानी कि बेंगल ग्राम का पुलाव बनके तैयार हो चुका है। आप भी मेरी आज की रेसिपी अपने घर पे ट्राई कीजिए और मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए। अपने बच्चों को टिफ़िन में बना के ज़रूर दीजिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।